हेलो स्टूडेंट, आप सब कैसे हैं? मुझे आशा है कि आप सब अच्छे होंगे और आपका एग्जाम का तैयारी भी अच्छा तरीका से चल रहा होगा। चलिए यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि कौन सा question कौन सा चैप्टर का करने वाले हैं। जैसे कि आपके स्क्रीन पे यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा दो चर वाले रैखिक समीकरण युग में, जो कि चैप्टर थ्री है, और प्रश्नावली 3.3 का हम लोग question नंबर वन का सभी question करने वाले हैं इस वीडियो में। तो ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप मेरे चैनल पर पहले बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको बहुत ही इजी स्टेप में question बनाने के लिए बताया जाता है। जैसे कि यहाँ पे देख लीजिए, ये पहला question है, ठीक है। जैसे इस question को पढ़ लीजिए, क्या कहता है, निम्न रैखिक समीकरण युग्म को प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए। जैसे यहाँ पे question नंबर वन है, x plus Y बराबर चौदह और फिर x minus Y बराबर चार दिया है। इसी question को हम लोग दूसरे पेज में ले चल के इसको बनाते हैं, यानी सोल्व करते हैं और देखते हैं क्या आंसर आता है। जैसे कि यहाँ पे देखने को मिल जाएगा ये question आपका। इसी question को हम लोग यहाँ लिखेंगे हल, ठीक है, और उसके बाद इसे बनाना चालू करेंगे, ठीक है। अब इसको हम लोग बनाना चालू करेंगे तो ध्यान रखना है हमें कि जो है कभी भी हम लोग उस हिसाब से न लिखेंगे कि कॉपी खराब दिखने लगे, ठीक है। तो जो दिया है, जैसे ये x plus Y बराबर चौदह दिया है, इसे लिख लेते हैं। X plus क्या है, x plus y बराबर question में दिया है चौदह। इसी को हम लोग समीकरण वन मान लेंगे जो पहला दिया है। उसके बाद दिया है x minus Y बराबर चार दिया है, ठीक है। यहाँ पे समीकरण दो मान लेंगे, ठीक है। समीकरण वन हो गया और समीकरण टू हो गया, ठीक है। तो इसी से हम लोग को question को सोल्व करना है, इसे ध्यान से देखिएगा। हम जो है कलर चेंज कर लेते हैं पेन का। जैसे कि यहाँ पे जो आपका समीकरण हल्का होगा इसमें से दोनों से वैल्यू निकल सकता है, पर इससे जब बड़ा बड़ा जब question आएगा तो उसमें देखिएगा कौन सा इजी है समीकरण। तो मान लीजिए समीकरण वन इजी है, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे समीकरण वन से, क्योंकि हम लोग समीकरण वन से question को सोल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो समीकरण वन में है जो, उसे हम लोग यहाँ लिखेंगे x plus Y बराबर क्या लिखा है चौदह।
अब जो है x को इधर ही रहने देंगे और y चौदह जो दिया है y को इधर प्लस में है, इधर भेजेंगे तो माइनस y होगा। इसी को हम लोग क्योंकि x बराबर इतना वैल्यू आ चुका है, इसी को समीकरण थ्री हम लोग मान लेंगे। ठीक है, ये हो गया आपका समीकरण थ्री। अब ध्यान रखना है कि जब हम लोग समीकरण थ्री एक को मान के निकाले हैं तो इस वैल्यू को समीकरण वन में रखना होगा। जैसे कि ये x बराबर आया है तो यहाँ लिखेंगे समीकरण, क्या चीज़, समीकरण, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा समीकरण किस में रखना है, टू में। समीकरण टू में किसमें, टू में x का मान रखने पर, मान रखने यानी वैल्यू रखने पर। ठीक है, अब जब हम लोग इसे रख देंगे रखने पर तो जो है यहाँ पे x है और माइनस वाई बराबर क्या है, चार। ये समीकरण को देखिए एक बार दो को, यही है। अब जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ हमें ये वैल्यू रखना पड़ेगा, क्योंकि x बराबर हमारा इतना वैल्यू आया है। तो x के जगह हम रखेंगे चौदह माइनस वाई, तो यहाँ रख दिए चौदह माइनस वाई, और फिर यहाँ पे माइनस है तो माइनस और y है तो y अब बराबर क्या है, चार। अब ध्यान से देखिएगा इसे, ठीक है, अगर हम लोग y one है इधर भी और माइनस वाई वन यहाँ भी है, माइनस वन वाई यहाँ भी है, तो एक और एक मिलकर क्या होगा, माइनस टू वाई हो जाएगा। और ये चार पहले से है और इस चौदह को जो है, इस चौदह को हम लोग इधर भेजेंगे बराबर के इस साइड, तो इधर प्लस में है, इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद अगर हम लोग ये मल्टीप्लाई यहाँ छुपा रहता है y ओवर टू के बीच, ठीक है, तो इस y ओवर टू के बीच जो छुपा हुआ है उससे जब अगर हम लोग ये गुणा में है, अगर इसको इधर ही रहने देते हैं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा एक बार, अगर इस y को यहीं पर रहने देते हैं और चौदह में से यहाँ माइनस चौदह में से चार घट जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस दस, क्या होगा, माइनस दस। और ये दो गुणा में है तो माइनस सहित इधर भेजेंगे तो भाग में हो जाएगा। जो गुणा में इधर आता है बराबर के इस साइड, अगर बराबर के इस साइड आएगा तो क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। तो माइनस से माइनस कट गया और दो एकम दो और दो पाँच दस, यानी y बराबर आ गया हमारा वैल्यू क्या, y बराबर फाइव आ चुका है हमारा यहाँ पे। ठीक है, तो अब इसी वैल्यू को हम लोग समीकरण थ्री में रखेंगे, तो फिर यहाँ पे लिखेंगे, थोड़ा मैं इसे कर देता हूँ।
कि ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो सके, ठीक है। अब यहाँ y की बात है तो यहाँ लिखेंगे समीकरण किसमें, समीकरण थ्री में, किसमें, समीकरण थ्री में y के मान रखने पर, क्योंकि y का वैल्यू फाइव आया है तो यहाँ रखेंगे y का मान रखने पर, मान रखने पर, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, मान रखने पर। तो यहाँ पे समीकरण थ्री ये है, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि समीकरण थ्री में जैसे यहाँ पे x बराबर है चौदह और माइनस क्या है y, तो y बराबर हमारा क्या आया है पाँच, तो यहाँ पे x रहने देंगे, ठीक है, और y चौदह है और माइनस है आपका, तो यहाँ पे y का वैल्यू कितना है पाँच आया है, तो y के जगह हम लोग पाँच रख देंगे। तो यहाँ देखिए तो x बराबर आ गया चौदह में से पाँच घटा तो नौ, यानी x बराबर नौ आ गया। और y बराबर कितना आया था, y बराबर आपका आया था कितना पाँच, तो वही चीज़ यहाँ लिखेंगे, अतः, अतः क्या लिखेंगे, अतः x बराबर कितना वैल्यू आया है नौ और y बराबर कितना है आपका वैल्यू यहाँ पे पाँच, तो पाँच, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए स्टूडेंट, हम लोगों ने प्रश्न वन को हल कर लिया है। अब जो है प्रश्न संख्या टू जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसे हम लोग हल करने वाले हैं, जो कि आपके यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो चलिए इसको भी हम लोग ले चलते हैं दूसरे पेज में, जो कि question यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। जैसे ये है question वन, यहाँ पे दोनों का जो है समीकरण वन और टू दिया है। जैसे ये question में दिया है s माइनस टी बराबर थ्री दिया है, जिसे हम लोग मान लेंगे समीकरण वन। हम लोग यहीं से हल करना चालू कर दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ से जब हल करना चालू कर देंगे, ठीक है, ध्यान से देखिएगा आप इस वीडियो को, थोड़ी सी भी मिस्टेक होगी, इधर उधर के बातों पर ध्यान दीजिएगा तो मज़ा नहीं आएगा। तो समीकरण वन ये हो गया, ठीक है, और इसके नीचे ये दिया है आपको s बट्टा थ्री, ठीक है, ये फाइव नहीं है s है, और प्लस टी बट्टा आपका टू दिया हुआ है, ठीक है। अब ये जब दोनों दे दिया है और बराबर सिक्स दिया है, इसे समीकरण टू तो मान सकते हैं, पर आगे चल के लेंदी हो जाएगा हमारा सवाल, तो इसलिए हम लोग यहीं पर काम तमाम करके तब समीकरण दो लिखेंगे तो बेहतर रहेगा। तो इसको तीन और दो का एलसीएम निकालेंगे तो यहाँ पे तीन दो का एलसीएम छः होगा, इससे भाग देंगे तो तीन दूना छः यानी दो बार में कटेगा और दो से एस में गुणा करेंगे वहीं बट्टा वाला यानी भिन्न वाला जोड़, तो दो से अगर एस में गुणा करेंगे तो हो जाएगा टू एस और फिर यहाँ पे आपका प्लस है तो प्लस और फिर इससे भाग देंगे छः में तो तीन दूना छः तीन बार में कटेगा और तीन से टी में गुणा करेंगे तो थ्री टी हो जाएगा और बराबर सिक्स हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ध्यान ये रखना है कि जब ये कर दिए तो इधर बच गया टू एस, ठीक है, और प्लस थ्री टी अब बराबर छः, और जब ये छः है ये बट्टा में है इधर यानी भाग में है, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, गुणा में हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ पे हो गया two S plus three T बराबर छत्तीस, यानी समीकरण टू ई से हम लोग मान सकते हैं, ठीक है। समीकरण टू हो गया। अब जो है समीकरण वन से हम लोग काम करना स्टार्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ पे ये दिख रहा है तो यहाँ लिखेंगे हम लोग समीकरण किससे, समीकरण एक से, ठीक है, समीकरण एक से। तो समीकरण एक में है एस माइनस टी बराबर थ्री दिया है, ठीक है, जो आपको दिखाई दे रहा है। अब इसको थोड़ा सा मैं पेज को ऊपर कर लेता हूँ क्योंकि आपको समझने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। अब जो है ये टी अगर एस को रहने दें इधर और बराबर जो है, ध्यान से देखिए एक बार बाबू, ठीक है, एस को इधर रहने देते हैं और थ्री है इधर और टी इधर माइनस में है, इधर भेज देंगे तो अपना चिन्ह बदल देता है तो माइनस हो जाता है प्लस में, तो टी प्लस में हो गया। इसे जो है देखिए एस का वैल्यू आ चुका है, एस बराबर आ गया है थ्री प्लस टी, ठीक है। इसे मान लेंगे हम लोग समीकरण थ्री, ठीक है, इसे मान लिए हम लोग क्या चीज़, समीकरण थ्री। चलिए अब जो है इस समीकरण थ्री का वैल्यू हम लोग रखेंगे किसमें, समीकरण वन में। तो यहाँ लिखेंगे कि जो है यहाँ देख लीजिए वन से हम लोग काम किए हैं तो अब ये समीकरण टू बचा हुआ है, तो यहाँ पे हम थोड़ा सा लाइन खींच देते हैं क्योंकि आप लोगों को दिक्कत होगी समझने में, तो इधर पूरा फाइनल कर देते हैं, नहीं तो थोड़ी सी मैंने अच्छा नहीं दिखता है, क्योंकि पेज अगर दूसरा पेज पर बनाना चालू करेंगे तो शायद आपको समझ में ना आए। चलिए अब यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है, अब यहाँ पे समीकरण टू में यहाँ लिखेंगे समीकरण, समीकरण टू में S का वैल्यू, देखिए यहाँ पे s का वैल्यू आया है तो इसलिए यहाँ लिखेंगे s के मान रखने पर, ठीक है। अब s का मान रखेंगे किसमें, समीकरण थ्री में, यहाँ पे समीकरण थ्री सॉरी समीकरण टू में रख रहे हैं, किसमें रख रहे हैं, समीकरण टू में। तो यहाँ पे समीकरण टू देख लीजिए है two S plus three T बराबर छत्तीस दिया है। अब जहाँ जहाँ एस है वहाँ वहाँ थ्री प्लस टी रखेंगे, तो यहाँ टू है तो टू गुणा में है तो टू रखेंगे, और एस के जगह हम लोग यहाँ थ्री प्लस टी दिया है इसी को यहाँ लिखेंगे थ्री प्लस टी, इसको कोष्ट अंदर कर लेंगे कि ताकि हमारे कैलकुलेशन में दिक्कत ना हो सके। फिर यहाँ प्लस है तो प्लस, और फिर यहाँ पे थ्री टी है तो थ्री टी बराबर छत्तीस लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि तीन से और दो में गुणा होगा तो तीन दूना हो जाएगा छः, और प्लस है यहाँ पे तो प्लस, और फिर दो से टी में गुणा होगा तो टू टी हो जाएगा, और प्लस यहाँ पे है थ्री टी तो थ्री टी लिखेंगे और बराबर छत्तीस, ठीक है। अब जो है इस छः प्लस में है इधर भेजेंगे तो माइनस में हो जाएगा, और दो टी और तीन टी मिल के हो जाएगा फाइव टी बराबर हो जाएगा आपका कितना, छत्तीस, और ये प्लस में था इधर आया तो छः माइनस में, तो यहाँ आपका इसको या के चिन्ह दे दीजिएगा सब में, ठीक है। अब जो है यहाँ पे क्या आ गया, यानी फाइव टी क्या आया है, फाइव टी बराबर आपका आ गया है तीस, क्योंकि छत्तीस में से छः घट गया तीस हो गया। अब जो है हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, अब केवल ये टी को इधर रहने देंगे और तीस इधर है। अगर यहाँ पे क्या छुपा रहता है, यहाँ पे आपका छुपा रहता है क्या चीज़, गुणा, ठीक है। ये प्लस फाइव है तो इसको बढ़िया से लिख देते हैं हम, यहाँ पे फाइव है और यहाँ पे छुपा रहता है मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे गुणा है तो इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, बराबर के इस साइड आता है तो भाग हो जाता है। तो छः पाँचे तीस बार में, यानी छः बार में कट गया, तो t का वैल्यू क्या आ गया छः। और छः जब आ गया t का वैल्यू, तो अब जो है हम लोग समीकरण थ्री में t का मान रख देंगे। अब यहाँ लिखेंगे समीकरण थ्री में T का टी के मान रखने पर, रखने, ठीक है, इसको ध्यान से थोड़ा कर दीजिएगा क्योंकि इधर मेरा शरीर से नहीं दिखेगा, ठीक है, यहीं तक हम लिख देखते हैं मान रखने पर। तो t का वैल्यू है आपका s है बराबर थ्री और प्लस t है, तो t यहाँ पे t है तो t बराबर क्या आ गया है, यहाँ s बराबर थ्री और यहाँ पे आपको जो है प्लस थ्री है, तो अब इस थ्री को थोड़ा मैं ऊपर कर देता हूँ इसको, यहाँ पे ध्यान से देख लीजिएगा। अब प्लस है तो प्लस और t का वैल्यू हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, आ गया है सिक्स। तो अब इस t के वैल्यू को यहाँ रख देंगे तो s बराबर आ गया छः और तीन नौ, ठीक है, शायद आपको दिखाई ना देता हो, इधर लिख देते हैं, ठीक है। तो s का वैल्यू हमारा आ गया है, s बराबर आ गया है नाइन, ठीक है, s बराबर क्या आ गया नाइन। तो हम लोग लिखेंगे अतः s बराबर नाइन तथा था t बराबर हमारा क्या आ गया है, t बराबर आया है हमारा सिक्स, ठीक है, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब अगले question के ओर बढ़ेंगे। चलिए स्टूडेंट, हम लोगों ने वन और टू को दोनों को क्या कर लिया, फाइनल कर लिया है, ठीक है। अब हम लोग करेंगे किसको, अब हम लोग करेंगे question नंबर थ्री को फाइनल, ठीक है। ध्यान से देखिएगा इसको और अच्छा तरीका से देखिएगा। जैसे कि यहाँ पे आपका दोनों इक्वेशन दिया हुआ है, इसको हम लोग ले चल के बनाते हैं आगे ले पेज में, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आ चुका है हमारा question, इसी को हम लोग इस अच्छा तरीका से हल करेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, इसे हम लोग हल करते हैं। जैसे यहाँ पे जो सामने वाला लिखा है, क्या लिखा है, थ्री एक्स माइनस वाई बराबर थ्री लिखा है, इसी को हम लोग समीकरण वन मान लेंगे, ठीक है। और जो नीचे वाला लिखा है nine x minus three y बराबर नाइन, इसे हम लोग समीकरण टू मान लेंगे, ठीक है। ये हो गया आपका समीकरण टू, ठीक है। ध्यान से देखिएगा इसको, अगर अच्छा से नहीं दिखिएगा तो आपको मज़ा नहीं आएगा पढ़ने में। अब ध्यान से देखना है इसको, यहाँ पे कह रहा है नाइन, ठीक है। तो हम लोग किसी छोटा जो समीकरण होता है उसी से हम लोग वैल्यू निकालेंगे तो बेहतर रहेगा। जैसे ये दिख रहा है, इसी को हम लोग अगर निकालें तो बहुत बेहतर होगा, ठीक है। या तो बट्टा में करके निकाले, तो चलिए हम लोग इसे बट्टा में कर सकते हैं और विदाउट बट्टा के भी निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम लोग समीकरण वन से करेंगे तो यहाँ लिखेंगे समीकरण वन से, क्योंकि समीकरण वन से हम लोग काम करना स्टार्ट कर रहे हैं। तो यहाँ लिखेंगे थ्री एक्स माइनस वाई बराबर थ्री है, ठीक है। अब इसको हम लोग क्या करते हैं, इस y को इधर भेज देते हैं तो हमारा वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। या हम लोग y को रहने देंगे, इसको इधर भेजेंगे तो भी हमारा काम बन जाएगा। जैसे कि यहाँ पर इसको हम लोग माइनस वाई को रहने देते हैं और ये थ्री है तो थ्री, और ये थ्री एक्स माइन प्लस में है, इधर आएगा तो थ्री एक्स माइनस में हो जाएगा। अब इस ए को चेंज करने के लिए जब हम लोग इधर प्लस करेंगे तो माइनस से अगर गुणा करते हैं तो y प्लस में होगा, तो इधर माइनस थ्री हो जाएगा, तो यहाँ लिख सकते हैं थ्री एक्स माइनस थ्री, यानी y का वैल्यू आ गया थ्री एक्स माइनस थ्री आ गया है, ठीक है। अब इसे हम लोग मान लेंगे समीकरण थ्री, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसे हम लोग मान लिए समीकरण थ्री। अब लिखेंगे यहाँ पे समीकरण टू में, क्योंकि वन से काम हो चुका है, समीकरण टू में, समीकरण टू में y के मान रखने पर, मान रखने पर, ठीक है। अब इसे हम लोग मान रख रहे हैं y का मान, तो ध्यान से देखिएगा, अब इस y का मान रख रहे हैं तो समीकरण टू यहाँ पे है, तो nine x minus three y बराबर क्या है, नाइन है। इस समीकरण को देख लीजिए ध्यान से, नाइन है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे जहाँ y है वहाँ ये वैल्यू रखेंगे, तो नाइन एक्स माइनस थ्री और y है तो y के जगह हमें क्या रखना है, यहाँ पे थ्री एक्स माइनस थ्री बराबर नाइन है, ठीक है। अब इसको हम ऊपर ले चलते हैं, ऊपर देख करके इसको अच्छा से बनाएंगे कि ताकि दिक्कत ना हो सके, क्योंकि नेक्स्ट पेज में ले चलेंगे तो आपको दिक्कत हो सकती है देखने में, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहीं पर इसका सलूशन कर लेते हैं। यहाँ पे अब इसको यहाँ लाते हैं तो नाइन एक्स है तो नाइन एक्स हो जाएगा, ठीक है। नाइन एक्स है तो यहाँ पे नाइन एक्स थोड़ा सा मोटा कर लेते हैं, नाइन एक्स, और फिर तीन में और तीन से गुणा होगा तो माइनस नाइन एक्स आ जाएगा, ठीक है। और फिर यहाँ पे तीन से तीन में गुणा होगा तो यहाँ प्लस नाइन आ जाएगा, जो यहाँ पे बराबर नाइन है। ठीक है, यहाँ ध्यान से देखिएगा। अब देखिए ये नौ में से नौ घटेगा तो क्या हो जाएगा, जीरो, यानी जीरो हो जाएगा। या इस नाइन को इधर भेज देते हैं या नौ को कॉमन ही ले लेते हैं तो भी हमारा जीरो आएगा। ठीक है, या इसको नाइन से नाइन भेजेंगे जीरो हो जाएगा और फिर नौ से इधर भाग में भेजेंगे तो जीरो हो जाएगा। तो इसलिए इस इक्वेशन में आ रहा है x बराबर जीरो, यानी x भी जीरो आ रहा है और इधर इस साइड भी जीरो आ रहा है। या आप समझ लीजिए ऐसे भी कि इसमें से ये घट गया तो जीरो और प्लस नाइन बराबर नाइन, तो इसलिए ये नाइन बराबर नाइन भी क्या है, जीरो है, क्योंकि ये इधर भेजेंगे तो घट जाएगा तो ये भी जीरो हो जाएगा। तो जहाँ इस तरह का वैल्यू आ जाए दोनों साइड बराबर, वहाँ x का वैल्यू होता है आपका कितना, जीरो होता है। x का वैल्यू कितना होता है, जीरो। तो x बराबर आ गया जीरो। अब इसी को हम लोग समीकरण थ्री में रखेंगे, तो यहाँ लिखेंगे समीकरण थ्री में x के मान रखने पर, मान रखने पर पर तो ये है आपका y बराबर थ्री एक्स माइनस थ्री, समीकरण थ्री यहाँ पे जो दिखने को मिल जाएगा। अब इसे y बराबर लिखेंगे क्या चीज़, थ्री, और x का वैल्यू जीरो है तो यहाँ गुणा जीरो और माइनस थ्री। तो अब y बराबर तीन से जीरो में गुणा होगा जीरो और माइनस थ्री, तो y बराबर क्या आ जाएगा आपका, माइनस थ्री आपका आंसर आ गया, यानी y बराबर माइनस थ्री और x बराबर जीरो। तो यहाँ लिखेंगे अतः x बराबर जीरो और y बराबर कितना है, माइनस थ्री, ये हो गया आपका आंसर। ठीक है, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।